अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? आप सब कैसे हैं? मैं हूँ आपकी Islamiyat की टीचर और आज है मेरी आपके साथ रिवीजन ऑनलाइन क्लास। ठीक है, आज की क्लास में हम जिस चैप्टर की रिवीजन करेंगे वो है हमारे पास आखिरत पर ईमान, किताब सफ़ा नंबर 26 पे। ठीक है, आखिरत पर ईमान। आखिरत किसे कहा जाता है? आखिरत क़यामत के दिन को कहा जाता है, हिसाब के दिन को, बदले के दिन को और आखिरी दिन को भी आखिरत कहा जाता है। और ईमान जिसके मायने है अकीदा, यानी कि अकीदा आखिरत। तो हम मुसलमान हैं और हमारा इस बात पर ईमान है कि अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में तो भेजा, लेकिन इस दुनिया की जो ज़िंदगी है वो आर्जी है और जो आखिरत की ज़िंदगी है वो हमेशा रहने वाली है, ना ख़त्म होने वाली है। ठीक है, एक दिन ये दुनिया और दुनिया में मौजूद हर चीज़ अल्लाह ताला के हुक्म से ख़त्म हो जाएगी और उसी दिन को क़यामत का दिन कहा जाता है, हिसाब का दिन या बदले का दिन भी कहा गया है। तो उस दिन क्या होगा? वैसे तो आप सबको ये बात बहुत अच्छे से समझाई गई है और आपको सबको पता भी होगा कि उस दिन तमाम इंसानों के अमाल का हिसाब लिया जाएगा। ठीक है, अमाल जमा है अमल की और हर वो काम जो इस दुनिया में हम कर रहे हैं, ठीक है ना। हर इंसान के साथ अल्लाह ताला ने दो फरिश्ते मुकर्रर किए हैं, एक हमारे राइट साइड पे, एक हमारे लेफ़्ट साइड पे है। ठीक है, जब हम कोई अच्छा अमल करते हैं तो दाएँ जानिब वाला फ़रिश्ता जो है वो अपने पास लिख लेता है और जब कोई बुरा अमल किया जाता है तो बाएँ जानिब वाला फ़रिश्ता वो लिख लेता है। तो फिर हमारे यही अमाल अल्लाह ताला के सामने पेश होंगे और इन्हीं अमाल का हिसाब लिया जाएगा। जिनके अमाल अच्छे होंगे और अच्छे अमाल ज़्यादा होंगे वो लोग जन्नत में जाएंगे और जो जन्नत की ज़िंदगी है वो ऐश व आराम वाली ज़िंदगी और एक पुरसकून ज़िंदगी होगी। और जहाँ पे जन्नती लोग बहुत मज़े में रहेंगे, जिस चीज़ की ख्वाहिश करेंगे उनको वो मुहैया कर दी जाएगी। और दोज़ख क्या है?
दोज़ख वो जगह है जहाँ गुनाह करने वाले जो लोग होंगे, जो इंसान होंगे, उनको भेज दिया जाएगा। और दोज़ख एक इंतहाई गर्म जगह है, ठीक है ना? और जहाँ पे फिर वो दोज़खी लोग जो हैं वो उसमें रहेंगे। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम जितना हो सके अच्छे से अच्छे अमाल अंजाम दें, ताकि ना सिर्फ ये कि अपनी दुनिया को हम संवार सकें, बल्कि दुनिया के साथ साथ हम अपनी आखिरत को भी बेहतर बना लें। ठीक है, अब चलते हैं अपने मश्की सवालात की तरफ। आप बच्चों के पास आपकी नोटबुक में जो मौजूद काम है वो आप उसमें देख सकते हैं। ठीक है, हमारे पास इस चैप्टर का एक मुख्तसर सवाल है और दो हमारे पास इसके मुफस्सल सवालात हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन है, क़यामत के दिन क्या होगा? जो कि अभी भी मैंने आपको बताया कि क़यामत के दिन क्या होगा। इस आंसर के हमारे पास हैं टू पॉइंट्स। ठीक है, आप अपनी नोटबुक में भी देख सकते हैं और वहीं से आप बच्चों ने इसकी दोहराई करनी है, आपने याद करना है। जिम वन है, नंबर वन पॉइंट है, क़यामत के दिन हर इंसान के अमाल का हिसाब लिया जाएगा। ठीक है, और इसका जो सेकंड पॉइंट है, इसमें हमारे पास फोर ऑप्शन हम इसमें लिख सकते हैं। इसको बदले का दिन भी कहा जाता है, इसको आखिरी दिन भी कहा जाता है, इसको क़यामत का दिन, इसको हिसाब का दिन भी कहा जाता है। ठीक है, नंबर वन, क़यामत के दिन हर इंसान के अमाल का हिसाब लिया जाएगा। नंबर टू, इसको बदले का दिन या आखिरी दिन भी कहा जाता है। अब हमारे पास ये तो था मुख्तसर सवाल। ठीक है, मुफस्सिल सवाल जो है, मुफस्सिल वन, ऐसे काम लिखें जिनके करने से अल्लाह ताला खुश होता है। वैसे तो बहुत सारे काम हैं जो अगर हम अंजाम देंगे तो अल्लाह ताला हमसे खुश होगा, अल्लाह ताला हमसे राज़ी होगा। जैसे कि बड़ों की इज़्ज़त करने से, ठीक है ना, नमाज़ पढ़ने से, सच बोलने से, छोटों के साथ प्यार से पेश आने से, नमाज़ की पाबंदी करने से, वालिदैन की बात मानने से, ऐसे बहुत सारे काम हैं जिनको करने से अल्लाह ताला खुश होगा। लेकिन हमने सिर्फ़ और सिर्फ इसके जो है तो थ्री पॉइंट्स जो हैं वो हमने अपनी नोटबुक में भी लिखे थे और हमने थ्री ही पॉइंट्स जो हैं वो लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। ठीक है, वो काम जिनके करने से अल्लाह ताला खुश होता है, वो काम जिनके करने से अल्लाह ताला खुश होता है।
नंबर वन, नमाज़ पढ़ने से। नंबर टू, सच बोलने से। नंबर थ्री, नेक काम करने से। आई समझ? नमाज़ पढ़ने से, सच बोलने से और नंबर थ्री पॉइंट क्या है? नेक काम करने से। क्वेश्चन नंबर थ्री, लेकिन मुफस्सिल सवाल टू। ऐसे काम लिखें जिनके करने से अल्लाह ताला नाराज़ होता है। तो वो भी वो भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हम करेंगे तो अल्लाह ताला हमसे नाराज़ होगा। झूठ बोलना, चोरी करना, गीबत करना, किसी पे इल्ज़ाम लगाना, वालदैन की नाफरमानी करना, असातिज़ा की बात ना मानना, तो बहुत सारे ऐसे अमल हैं जो अगर हम करेंगे तो अल्लाह ताला हमसे नाराज़ होगा। लेकिन आपको पता है ना कि हमने जो है तो नोटबुक में हमारे इसके कितने पॉइंट्स हैं? थ्री। तो हमने वो थ्री पॉइंट्स ही याद करने हैं, ठीक है? और वो काम जिनके करने से अल्लाह ताला नाराज़ होता है। नंबर वन, चोरी करने से। नंबर टू, झूठ बोलने से। नंबर थ्री, बड़ों की नाफरमानी करने से, ठीक है? नंबर वन चोरी करने से। नंबर टू, झूठ बोलने से और बड़ों की नाफरमानी करने से। इसके अलावा कोई और काम जो आपको आता है, आप लिख सकते हो, आप याद कर सकते हो, आप लिख सकते हैं, ठीक है ना? अब इसी के ही हैं हमारे पास खाली जगह पुर, जो कि आपके पास है किताब सफ़ा नंबर ट्वेंटी सेवन बुक में भी मौजूद है और आपकी नोटबुक पे इसी चैप्टर में भी मौजूद हैं, ठीक है? आप नोटबुक में भी देख सकते हैं और किताब का जो है सफ़ा नंबर ट्वेंटी सेवन उस पर मौजूद हैं। दुरुस्त लफ्ज़ से खाली जगह पुर करें। हमारे पास है इसके फाइव ऑप्शन, ठीक है, जो कि आपको दिखाई दे रहे हैं। नंबर वन है ये डैश एक दिन ख़त्म हो जाएगी। दोज़ख, आखिरत, क़यामत, दुनिया, आमाल, जन्नत। तो आएगा फर्स्ट ब्लैंक में दुनिया। ये दुनिया एक दिन ख़त्म हो जाएगी। डैश के दिन हर शख्स से उसके तमाम डैश का हिसाब लिया जाएगा। क़यामत, ठीक है, क़यामत के दिन हर शख्स से उसके तमाम आमाल का हिसाब लिया जाएगा। नंबर थ्री, अच्छे काम करने वाले लोग कहाँ जाएंगे? हुँ? जन्नत में जाएंगे। अच्छे काम करने वाले लोग डैश में जाएंगे, तो इस ब्लैंक में आएगा जन्नत। नंबर फोर, बुरे काम करने वाले लोग दोज़ख में जाएंगे, ठीक है, इस ब्लैंक में हमारे पास है दोज़ख। डैश की ज़िंदगी कभी ख़त्म नहीं होगी, तो इसमें आएगा आखिरत। आखिरत की ज़िंदगी कभी ख़त्म नहीं होगी। ठीक है, आई समझ आपको? और आज आपको होमवर्क भी दिया जा रहा है, ठीक है। और वो होमवर्क ये है कि इसी चैप्टर के जो है आखिरत पर ईमान, इसका आपने मुख्तसर सवाल और मुफस्सिल सवालात याद करने हैं, ठीक है। मुख्तसर आपको पता है ना कि एक ही है, क़यामत के दिन क्या होगा। मुख्तसर वन और मुफस्सिल सवालात जो कि आपके पास टू हैं, वो आपने दोनों याद करने हैं। और नेक्स्ट क्लास में फिर इंशाअल्लाह इसी टेस्ट का जो आज आपको दिया गया है, याद करने को दिया गया है, इसका आपसे ओरल टेस्ट लिया जाएगा। आई समझ? ठीक है। तो ये थी आज की मेरी क्लास आपके साथ। नेक्स्ट क्लास तक के लिए अल्लाह हाफिज़।